हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब लेकर पूष्टाज के लिए बुलाया था लेकिन जल्द ही ये बैठक फेस्बुक बनाम सभी राजनी तिक डलों में तब्दील हो गए बैठक में मौझूद सभी पार्टियों के सांसदों ने फेस्बुक पर पक्षपात के आरोप लगाए समिती के कॉंग्रेस सदस्यों ने कहा कि बीजेपी और उससे सहनभूती रखने वाले नेताओं और संगठनों के पोस्ट तो नहीं हटाय जाते लेकिन उनके विरोधियों के पोस्ट को हटा दिया जाता है कुछ कॉंग्रेसी सदस्यों ने फेस्बुक इंडिया की पब्लिक पॉलिसी प्रमुक अंखी दास की बीजेपी से नस्दीकियों का मामला भी उठाया कॉंग्रेस सदस्यों ने फेस्बुक और कुछ सरकारी संस्थानों के आपस में कारुबारी रिष्टों पर भी सवाल उठाये बीजेपी के लिए बैठक की प्रिस्ट भूमी एक दिन पहले ही तयार हो गए थी जब सूचना प्रजोगु की मंत्री रविशंकर प्रसाद ने फेस्बुक के CEO मार्क जकरबर को एक पत्र लिकर या आरोप लगाया था कि 2019 के लोक्तभा चुनाओं में फेस्बुक का रवईया बीजेपी के प्रती पक्षपाद पून रहा था बैठक में मौजूद कुल 18 में से 11 सदस्य बीजेपी के थे बीजेपी सदस्यों ने फेस्बुक इंडिया के MD अजीत मोहन पर कॉंग्रिस से रिष्टो का आरोप लगाया बीजेपी सदस्यों ने ये भी कहा कि फेस्बुक इंडिया में टॉप पर बैठे कई अधिकारी कॉंग्रिस और लेफ्ट विचारधारा के हैं बीजेपी सदस्यों ने ये भी आरूप लगाया कि फेस्बुक की फैक्ट चेक्टी में भी कई कर्मचारी, कॉंग्रस और लेफ्ट की विचारधारवाले हैं इसके सामने क्वेस्चन मार्क है और इसीलिए इसक्वेस्चन मार्क को आसानी से नहीं लिया जा सकता है। के खिलाब जरूर जरूर जॉइंट पारामेंटरी कमीटी से जाच होनी चाहिए कोई मेकनेजम ऐसा जरूर बिल्डप होना चाहिए कि सुतंतरता की आजादी भी हो विचारों को प्रचार प्रसार करने की भी आजादी हो लेकिन कुछ सेल्फ रेस्टेंट भी होना चाहिए फेस्बुक के प्रतिनीधियों को एक बार फिर तलब करने का फैसला लिया गया क्योंकि पूछताश पूरी नहीं हो पाई हलकि संसदी समिती का कारेकाल 12 सितंबर को खत्म हो रहा है ऐसे में ये कहना मुश्किल है कि फेस्बुक को दुबारा कब बुला जाएगा